हरियाणा में खरीफ की फसलों की खरीदारी के लिए सरकार और उससे जुड़े विभाग अपनी रणनीति बनाते हुए इस बात को सुनिश्चित करने में जुटे हैं कि खरीफ की फसल की खरीद के दौरान किसी भी किसान को किसी भी तरह की समस्या का सामना न करना पड़े। इसी बात को ध्यान में रखते हुए सार्वजनिक उपक्रम ब्यूरो के चेयरमैन सुभाष बराला हरियाणा राज्य भंडारण निगम की समीक्षा बैठक के बीच पहुंचे और खरीफ की फसलों की खरीद के लिए चल रहे प्रगति कार्यों की जानकारी उन्होंने ली। अर्थ प्रकाश से बात करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार किसानों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करने और उन्हें हर लाभ पहुंचाने के लिए हर संभव कोशिश करने में जुटी है। वहीं किसानों को सही ढंग से अनाज भंडारण करने के लिए जागरूक करने की बात को ध्यान में रखते हुए कई तरह के प्रचार माध्यमों का इस्तेमाल करने के दिशा निर्देश भी उनकी ओर से अधिकारियों को दिए गए। दूसरी तरफ राज्य भंडारण निगम 1 अक्टूबर 2021 से खरीद की पूरी कार्यप्रणाली को ऑनलाइन करने जा रहा है। वहीं अनाज भंडारण के लिए स्टील साइलोस बनाने की योजना पर भी काम हो रहा है। इसके चलते अनाज भंडारण बेहतर ढंग से हो पाएगा। खरीफ की फसलों का 40 प्रतिशत की खरीद का लक्ष्य हरियाणा भंडारण निगम की ओर से रखा गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, अर्थ प्रकाश।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।